वेल्कम डॉड पर इनमय चेनल और केसी इस्टेडी ओके आज हम लोग देखते हैं रेक्रिंग के-से संबंधित कुश्चिंस को इसको आखिर पारे में बता जूँ ताकि आप इसली इसे बना लो कभी कभी ऐसे होते कि जब आप डिविजन करो जैसे कि आप वन में आप 3 से डिवाइट करो तो यह आपका पॉइंट 3 इसको फिर दिखाने के लिए तो आपका पॉइंट 3 पे बार लिखते और आपका लिखते पॉइंट 3 पे डॉट से भी डिनोट कहीं कहीं किया जाता है और जो most popular आपका ये बार जो दिया रहाता है उससे रेकरिंग को भी denote किये जाते हैं तो इस प्रकार से denote किया जाता है तो आखिर इसको ये तो मैंने 1 में 3 से भाग दिया तो ये आपका क्या था तो कितने पर बाहर है एक संख्या पर इतने भाहर है उतना दीचे 9 दिख दो और तो कुछ नहीं तो यानि आपका ये वन भाई थ्री देखें तो ये वन भाई थ्री आ गया ना आपको समझ में आ गया होंगे कि ये कैसे हो गया ठीक है अगर एक दूसरा दूसरा question हम लोग देखते हैं, जैसे कि आपका 06666 करें, तो यानि यह आपका क्या होगे, 0.6 पे आपका यह बार होगे, ठीक है, 0.6 पे यह बार होगे, यानि आप इसको 6 लिखेगा, नीचे 9 लिखेगा, तो यह आपका 2 हो जाएगा, और यहाँ पर आपके 3 हो जाएगा, य यह आप इसलिक बना सकते हो, ठीक है, जो question है, इसे अब तक तो जो viewers होंगे, इसका solution कर भी लिए होंगे, देखने के बाद, जो भी विद्यारती देख रहे होंगे, इसका solution कर लिए होंगे, मुझे मालूम है, आप लोग ब्रिलेंट है, तो कैसे आप लोग करोगे, ठीक है, यह आपका हो गया, जेन, 0.23 पर बार, यानि यह आपका, 23 divided by 9, एंदा 9, तो को option है, ठीक है, option number B, अब next question क्योंगे हम लोग चलते हैं, ठीक है, next question देखते हैं, हम लोग, कह रहे हैं कि इसे भी आप easily बना सकते हो, कोई tough नहीं है, ठीक ना, 47 है, तो आप सिधे लिख दो, 47 है, दोनों पर आपका बार है, तो इसका answer क्या हो जाएगा, 47 divided by 99, ठीक है, दोनों पर बार है, तो इसका answer आपका हो जाएगा, 47 divided by 99, तो संख्या, इसलिए no, no, ठीक, अब next, इसे बता देख्या, 47 point bar है, तो यहाँ पर आपका 47 आप लिख लो दो संख्या है, तो 9 and 9, आगे है ना, और cancel नहीं ही यह हो रहे, 47 by 99, ओके next question देखते हैं, ठीक है, यह इस question को देखे, आखिर इसे आप कैसे बनाओगे, इसमें ध्यान देने वाली बात है कि दोनों पर बार नहीं है, अगर दोनों पर बार नहीं है, तो फिर कैसे आप बनाने की ज़रत नहीं है, मैं आपको सिखाता हूँ ना, ठीक है, तो इसे बनाने के तरीका है, जो आपका question है, पहले आप इसे no down करो, एक पर बार है, तो इसे बनाने के लिए जो संख्या 57, आप पहले इसे लिख लो 57, जिस पर बार नहीं है, तो इसमें से आप minus कर दो 5 को जितना पर बार नहीं होगा, उतना आप minus कर दो, okay, मैंने कहा, जितनी संख्या पर बार होगा, उतना 9 आप लिख होगे, एक ही संख्या पर बार है, तो आप एक ही 9 लिख होगे, और इधर वाली कितनी संख्या है, point से, point के बाद एक संख्या जिस पर बार नहीं है, तो उसके बंदे यहां पर आप 0 लिए ठीक है तो यह आपका कितना हो गया 52 then divided by आपका 90 हो गया देखे 2 से दोनों cancel हो रहें यहां पर यह आपका 26 हो गया है और यह आपका 45 को ओप्शन नहीं किया देखे तो 26 then divided by 45 26 divided by 45 आपका ओप्शन नंबर सी right answer ओके अब next question के और हम लोग देखते हैं ठीक है यह next question थोड़ा सा और typical level थोड़ा आप लोग अगर टिफिकल होते जा रहा है तो घबराईए नहीं ठीक ना typical level होने से घबराने ज़रूद नहीं सिखने के लिए आप लोग आए हमारे चैनल पर और मैं बिल्कितल के लिखते हैं तो 2 फॉलास 0.3 यहीं होता है यहां बहुत वहल आप वैसा ही किजिए ठीक है यहां भी आप वैसा ही किजिए ना इसे आप लिखो देन टू प्लस देन 0.136 ओके और 36 पे उनली बार है और किसी पे बार नहीं है तो फिर इसे कैसे आप सॉल्व करोगे और फिर यहां पर आप लिखो देन 2 प्लस एक करके पैस्टेफ वाइस करते हैं अब यहां पर लिखो 136 कहते हैं वन पे बार नहीं है तो देन 99 एक पर बार नहीं तो उसके वज़ में आप यहां पर 0 लिख दो ठीक है समझ में आए न तू प्लस कितना हो गया कितना यह आपका हो गया 5 एकम 5 ठीक है 59 45 58 अब इसे ध्यांग देखे तो यह अब भी जो है ना 9 के टेबल से कट जाएगा ठीक है यह 9 के टेबल से कट रहा नोटिया 27 आपका नोधनी 18 यह आपका कितना हो गया देन 2 प्लस 3 बाइ 22 आपने हाँ कैंसल किया ना आपने हाँ कैंसल किया तो यह आपका यह आ गए ठीक है अब देखिए मैंने आपको बताया था सिंप्लिफिकेशन में जो भी देखे हम सिमिले कि यह अगर यह एक्स प्ल अब नेक्स्ट क्यों हम लोग देखते हैं इसको कैसे आप बनाओगे इसे देखते हैं यह कैसे आप सॉल्ट करोगे दिखने में लग रहा है कि आखी रेक्रिंग वाला को कैसे आड़ करेंगे तो रेक्रिंग का पहले बनाने का तरीका यह होता है कि जितने भी पॉंट्स वाले उसे कम से कम तीन डिजिट तक आप इसे लिख लो यह इसली सॉल्फ हो जाएगा इसे तो बाइण बाइन करके भी आप लोग सॉल्फ कर सकते हो ठीक है तो इसे हम लोग लिख सकते हैं जैसे कि पॉंट देन तो यह पर कितना लिखा गए धेंज पॉंट फाइब फाइब और फाइब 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 फिर आपका पॉंट आपका चीक्स अधाना एत डूटेश अब यह अधान न जो कर दो तो यह देखेगा कितना हो रहाए आछ एचा हो गए आपका चौदह 5 बाइद डूपश भी तो यहां पर यह अगर देखेगा अगर इसके आगे यह तो रेकरिंग वाला है ना इसके आगे लिखेंगे तो फिर क्या हो जाएगा यह तो आगे तक चलता जाएगा यानी यह आपका जब करोगे तो पॉइंट ध्रीा टिज्य तुअप्वेंट यह आपका उप्सर्ण ऑप्सर्ण विल्कुल नहीं राइट है अगर ऐसे आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि इससार यह वाला कैसे होगा तो अब कमेंट कीजिएगा ठीक है अब मैं इसका दुसरे तरीके से में बना करके आपको दिखाता हूं कि आप इसे कैसे बनाओगे ठीक कि सब्सक्राइब करोगे ठीक है अब का जो पोइंट 2 पे बार है इसे आप लिख सकते है तो 2 बाइ 9 फिर आप 5 को क्या लिखे होंगे 5 बाइ 9 यहाँ 6 बार है तो 6 बाइ 9 बाइ 9 प्लस 8 बाइ 9 सभी का रिनोमिनेटर सेम है तो आप क्या लिखोगे एक 9 आप दे दो और सभी को उपर नू जोड़ दो दो पास 7 7 हो गया साचे 13 और 18 आपके कितने हो गये इकीस हो गये ठीक है है नोदुनी 18 है ना नोदुनी 18 यहाँ पर 3 यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा नैन हो जाएगा यहीं नहीं हो और तिन 21 ठीक है तो आपका ये दो पुर्णाख मलगे ये लिख सकते हैं देन 2 प्लस 3 by 9 भी हम लोग लिख सकते हैं और 3 by 9 जब कैंसल आप इसे करोगे देन 1 by 3 और जब इसे लिखोगे ये आपका हो जाएक देन 2 प्लस 1 by 3 1 by 3 that means 0.333 ठीक है ये इकवल तो आपका हो जाएक देन 2.3 बार जो कि आपका उक्षान नमबर सी के बराबर है मैंने क्या कि सबको बाइन जो भी उसे आप लिखने के बाद फिर उसे क्या करना एड कर देने एड करने के बाद बास सिंपल में चलते जाना इसके बाद यह इसली सॉल्व हो जाएगे नेक्ट कॉस्चन देखते हैं यह क्या हो गया कि दो-दो डिजिट वाद है और उस पर बाहर है तो घबरानिक ज़रुवत नहीं है जो तरीका में ने बताए उसी को आप पोलो करो ना इसली बन जाएंगे ओके तो इस कॉस्चन को आप कैसे ब यह यहां 37 है तो आप लिखोंगे 37 37 अर यह कितना 80 80 80 सभी को आड़ करो तो सातिन आपके 10 हो गया देन 0 ओवरोल देखेगा तो तो यह रिपीटेड है तो इस पर बार हो जाएगा यानि और भी आपका राइट है ओके और भी राइट होगा ठिक अब इसको दूसरे तरीका से कैसे आप बनाओगे इसे देखते है उस पर दो बार है तो इसे आप लिखोंगे दिवाड़ दिवाड रिफ यानिटो है तो क्या गरेंगे सभी को आप इसका डिनोमिनेटर कितना भी का डिन्होमिनेटर से मैं सरन्साइब आपा अपे जर्म सभी को आप लिख दो डिख दो दें शिच्टि-टी-री परटी-री-बश्ठी लिदें प्लस एट-जीरो सभी का आड़ कर दो दिटन तो आप इसे 9 से भी cancel कर दो न तो यह 11 हो जाएंगा और इसे 9 से करो तो नहीं 18 देन 20 तो यह आपका कितना हो जा रहे है न तो अब इसे आप डिवाइड करो तो कितना हो जाएगा देन वन टाइम आएंगे और यह आपका 9 बाइ 11 हो गया ठीक है ओके देन 20 तो इस प्रकार से किज़ेगा तो 1 देन 8181 का यह रिपिटेड है यहाँ पर पॉइंट क्या हो जाएंगे